गूर्मानिंग चिल्डरंस हिंदी की नोटबुक में आज आप भीच में आने वाले स्वर लिखो राइट करेंगे जैसे यह अ से अनार है और इसे इंडी राइट किया हुआ है अब इसके बीच में जो स्वर आएगा वो राइट करना है आपको जैसे अ से अनार के बाद में आप क्या इस्पीक करते हो असे अनार आ से आम छोटी से इंडी ऐसे बोलके इस्पीक करोगे आप तो आपको क्या पता चलेगा कि यहाँ पर क्या आएगा आ से आम इसे तरीके से आपको सारा राइट करना है यह अब जैसे यह क्या है बड़ी इसे इग आप यहाँ पर भीच में क्या राइट करेंगे उसके बाद में जो आएगा और इन दौनों के बीच में जो आएगा वो राईट करना है आपको बड़ा उसे री से रिशी एं से एन के बीच में तो ओ से ओक्ली अं त्कली अं से अंगुर के यहां बीच में क्या आएगा आ से आम और बड़ी ई से E के बीच में यहां पर क्या आना चाहिए आप इस प्रीक करींगे तो आपको अपने आप पता चलेगा उसे उल्लू और री से रिशी के बीच में आप जैसे प्रीक करो आप असे नार, असे आम, इसे इमली, इसे ई, उसे उर्लू, फिर बढ़ा उसे उन, भी से रिशी, क्या आया यहां पर? बढ़ा उसे उन, एसे एडी, उसे उखली के बीच में आपर, आउसे औरत, और अहां खाली के बीच में आपर क्या आएगा? इसे तरीके से आपको ट्राइट झाल